हे गाइस आज की इस वीडियो में हम कंपेरिजन करने वाले हैं चैने सुपर किंग्स और कॉलकता नाइटर एडिट्स के दो इसे बले बास जिन्होंने आईपेल में बहुती शांदार परदेशन क्या है हाला कि आईपेल 2020 में उनका कोई अच्छा परदेशन नहीं रहा है लेकिन ओर ओल देखे तो उनका परदेशन बहुती शांदार रहता है तो दोस्तो हम इन दोनों प्लेयरों का आईपेल रिकोर्ट्स और स्टेटेस पर नज़र डालेंगे तो दोस्तो वीडियो पहुती इंट्रेस्टिंग होने वाला है तो वीडियो को अंतर तक जरूर देगे दोस्तो अगर चैनल पर नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करे दोस्तो आज की इस वीडियो में हम कंपेरिजन करने वाले अमबाती राइडो और दिनेस कार्तिक के बीच दोस्तो अमबाती राइडो आईपियल में चैने सुपर केंग्स की टीम की और से खेलते हैं वही दिनेश कार्थिक कॉल कता नाइट राइडर्स की टीम की और से खेलते हैं अबाती राइडों ने IPL में 2010 में डेब्यू किया है वही दिनेश कार्थिक ने 2008 में डेब्यू किया है अबाती राइडों का IPL प्राइज 2.20 क्रोड है वही दिनेश कार्थी का IPL प्राइज 7.40 क्रोण है अमबाती राइडों का बेटिंग इस्टाइल राइट हेंड़ है वही दिनेश कार्थी का बेटिंग इस्टाइल भी राइट हेंड़ है दोस्तों अमबाती राइडों ने IPL में 157 मेंच खेले हैं वही दिनेस कार्थिंग ने IPL में 144 मेच खेले है अमबाती राइडों ने IPL में 115 इनिक्स में 3500 रण बनाए है वही दिनेस कार्थिंग ने 155 इनिक्स में 3800 रण बनाए है अमबाती राइडों का IPL में हाइस्ट स्कोर 100 रण है वही दिनेश कार्थी का IPL में हाइस्ट स्कोर सत्याणूरन है अमबाती राइडो का IPL में एवरेज गुनतीस दसमलो एक नो है वही दिनेश कार्थी का IPL में एवरेज 26.04 है अमबाती राइडो का IPL में स्ट्राइड रेट 125.09 है वही दिनेस कार्थिंग का IPL में स्ट्राइड रेड 129.40 है अम्बाती राइडों ने IPL में 19 अर्ध सतक लगाए है वही दिनेस कार्थिंग ने भी 19 अर्ध सतक लगाए है अम्बाती राइडों ने IPL में एक मात्र सतक लगाए है वही दिनेस कार्टिंग ने अभी तक एक भी सतक नहीं लगाये है अमबाती राइडों ने आईपेल में 301 चोके मारे है वही दिनेस कार्टिंग ने आईपेल में 307 चोके मारे है अमबाती राइडों ने आईपेल में 136 मारे है वही दिनेस कारतिक ने IPL में 105-6 मा रहे है तो दोस्तो यह था इन दोनों प्लेयरों का IPL में परदशन दोस्तो आपके हिसाब से इन दोनों प्लेयरों में से बेस्ट प्लेयर कौन सा है और आपका फेवरेट प्लेयर कौन सा है तो दोस्तों कमेंट करके ज़रूर बदाएं दोस्तों अगर वीडियो पसंद आये तो वीडियो वो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें